हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल हेल्फोलाइव हिंदी पे आसा करता हूँ आप सभी बिल्कुल स्वाच्त होंगे आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे और रिब्यू करेंगे इस पतंजली दीबियो सुधी चूर्नका जानेंगे इसके प्राइस कॉमपोजिशन, यूजस बेनिफिट्स और साइड इफेक्स के बारे में और जानेंगे क्या इसको रोज लेना आपके लिए सेफ है और क्या है इसको लेने का बिल्कुल सेफ और सही तरीका वीडियो में कृपिया अंतक बन रही है और हमारे चैनल पर नए है तो कृपिया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ओल पे सेड करें ताकि हम जैसे ही कोई निव वीडियो अपलोड करें और तुरंद आपके पास पहुंच सके जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह दिबियो सुधी चूर्णो यह पतंजिली दिबियो फार्मासी का एक बेस्ट प्रड़क्ट है इसका प्राइस फिलाल के लिए 105 रुपिया है 100 ग्राम पेक के लिए यह पाउडर की फॉर्म में मिलता है इसमें हरड, बाहेड़ा, भुमि इंद्राइन जैसे आरिवेदिक जड़ी उटिया डाला गए हैं यह पतंजिली का सबसे बेस्ट रिमेडी है ग्यास कॉंस्टिपेशन कब्ज अपच इंडाइजेशन के लिए कितना भी ज्यादा कॉंस्टिपेशन कब्ज हो इससे आपको पका आरा मिल जाएगा अगर आप दिलाता है इसको डॉक्टर की सला से ही यूज करें इसको ज़्यादा रोज में यूज ना करें इसको एक चमच रात को सोते समाई गुन्गुने पानी के साथ यूज किया जा सकता है अगर आपको कब्ज यानि कॉंस्टिपेशन की बहुत ज्यादा समस्या है तकलीप है तो भी आप इसको यूज करें यह पेट से आंतों से सारे कुपित मल को बाहर निकल देता है जिससे पुरे सरीर और मेटाबोलिजम स्वस्थ हो जाता है इसको ज्यादा डोज में लेने से कुछ साइड एफेक्ट्स भी हो सकते हैं हलाकि बहुत सोब इतना सिरियस नहीं होते इस द पानी और सफिसेंट नींद लें जंक फूड ओईली फूड नन वेज़ फूड से परहज जरूर करें फाइवर रीच फूड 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 फूट्स वेज़िटेबल्स का होसे के तो ज्यादा इस्तमाल करें तभी आपको इसके और भी अच्छे परिनाम मिलेंगे आपको इस प्रोड़क्ट का कितना लाव हुआ क्रिपिया हमें कॉमेंट के माधि हमसे जरूर बताईएगा आसा करता हूँ यह वीडियो आपके लिए जरूर फाइदमंद हुआ है तो फिर इस वीडियो को लाइक सेयर करें कोई सवाल हो तो हमें कॉमेंट करें हमें सपोर्ट करें क्रिपिया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें सब्सक्राइब करना विलकुल ही फ्री है हम बड़ी महनत से वीडियो बनाते हैं हमें मोटिवेट करें हम ऐसे ही वीडियो आपके लिए बनाते रहेंगे आप सभी स्वस्त रहें फिर में लेंगे ऐसे ही एक नए दमद वारम जाय हिंद